लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
राजस्थान की राजधानी जयपुर में भी कोरोना का ग्राफ बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ता जा रहा है। जानकारी के अनुसार आज दोपहर तीन बजे तक जारी हुई स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार जयपुर में 22 नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आ चुके हैं। राजधानी में जिस तेजी के साथ पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, वैसे ही जनता में एक डर सा भी पैदा हो रहा है। ताज़ा जानकारी के अनुसार बता दें कि आज प्रदेश की राजधानी जयपुर के विश्वकर्मा रोड नंबर 17 के बस स्टैंड पर एक फल फ्रूट विक्रेता पॉजिटिव पाया गया। शख्स के कोरोना पॉजिटिव मिलने की जानकारी के बाद पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया। जानकारी मिलते ही पुलिस प्रशासन और मेडिकल की टीम घटना स्थल पर पहुंची। उसके बाद पूरे क्षेत्र को सील कर दिया गया है। साथ ही प्रशासन ने पूरे क्षेत्र में सैनिटाइजर का छिड़काव कराया है और लोगों को घरों में रहने की ही अपील की है। बहरहाल बता दें कि आज प्रदेश में दोपहर तीन बजे तक करीब पैंसठ से ज्यादा नए संक्रमित मरीज सामने आए हैं, जिनमें सबसे ज्यादा 32 मामले उदयपुर से सामने आ रहे हैं। जयपुर, जोधपुर, अजमेर के बाद अब उदयपुर में कोरोना पॉजिटिव सबसे ज्यादा मिलते जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार प्रदेश में अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीजों का ग्राफ चार हजार छप्पन पर पहुंच गया है। साथ ही मौतों का कुल आंकड़ा 115 पर पहुंच गया है। हालांकि प्रदेश की गहलोत सरकार इस पर काबू पाने के लिए पूरी मुस्तैदी के साथ काम करती हुई नजर आ रही है। अब बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रशासन ने लॉकडाउन में भी सख्ती कर दी है।